जय Maa Annapurna दोस्तों, आप सभी का Maa Annapurna Ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, हमारी आज की रेसिपी है मशरूम मटर की सब्ज़ी। तो ये बहुत ही डिलीशियस होती है और विंटर में ही हमारे मशरूम मार्केट में आते हैं। तो चलिए आइए बनाना सीखते हैं कि हम इसको कैसे बनाते हैं इस डिलीशियस सब्ज़ी को। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे लिया है नॉन स्टिक का पैन और इसमें दो बड़े चम्मच मैंने लिए हैं तेल और तड़के में मैंने डाले हैं दो इलायची, लौंग और काली मिर्च। और इसी के दो के साथ में मैं डाल रही हूँ दो बड़े जो हैं प्याज जो है मैंने बारीक बारीक काटे हुए हैं, उसको मैंने डाला हुआ है और इसको हमको फ्राई करना है गोल्डन होने तक। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल आपको भी ऐसे ही फ्राई करना है। और ये सब्ज़ी फ्रेंड्स ठंडियों में इतनी अच्छी लगती है और सेहत के हिसाब से भी बहुत ही अच्छी है। अगर आप ये सारी सब्जियां घर में बनाते हैं और विंटर में तो आप सभी जानते हैं कि सब्जियों की भरमार होती है मार्केट में। तो बिल्कुल देखिए ऐसे ही इस कलर तक आपको इसको फ्राई करना है। और इसमें मैंने डाला एक बड़ा चम्मच अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट। आप अदरक लहसुन का भी पेस्ट डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से हो रहा है। तो मैंने कर दिया है फ्लेम को एकदम लो। इसमें डाला है आधा चम्मच हींग और इसके बाद में मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि हमारा प्याज जो है काफ़ी लाल हो रहा है तो मैं एक चम्मच के करीब में डाल रही हूँ पानी, जिससे कि हमारा प्याज जो है ओवर कुक ना हो जाए। तो ये एक आपको टिप मिल गई है कि अगर आपके प्याज ज़्यादा लाल हो रहे हैं तो उसमें एक चम्मच पानी डाल के उसके टेम्परेचर को कूल डाउन कर दीजिए। एक बड़ा चम्मच हम डाल मैंने डाला हरा ध, वो धनिया धनिया पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला और आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डाल के हमने मसाले को कर लिया है फ्राई। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम कर रहे हैं मसाले को तैयार। और फ्लेम को मैंने कर दिया है अब मीडियम, जिससे कि मसाला हमारा अच्छे से पक जाए और ये तेल छोड़ने तक हमको पकाना है। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल तुरंत ही इन्होंने तेल छोड़ दिया है। तो एक बारीक कटा हुआ टमाटर, देखिए मैंने कितना बारीक काटा है। तो आप कद्दूकस करके भी या प्यूरी बना के भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे काट के डाला हुआ है। और मैंने यहाँ पे दो पैकेट मशरूम जो 400 ग्राम के करीब में उनको पानी में उबलते हुए पानी में डाल दिया था तीन मिनट के लिए। उसके बाद इसको छान के रख लिया है। तो जैसे ही आपके टमाटर थोड़ा सा मैश होने लगे, इसमें मैंने डाली है एक हरी मिर्च। ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है, अगर आप और तीखा खाते हैं तो आप और भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने 12 से 15 काजुओं को मिक्सी में ग्राइंड किया हुआ है, भिगो के रख दिया था। उसके बाद मैंने इसको ग्राइंड करके एक महीन पेस्ट बना लिया है, तो वो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं, जो काफ़ी अच्छा क्रीम लुक देता है इसको और आपकी ग्रेवी को काफ़ी थिक रखता है। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. तो फ्रेंड्स, बिल्कुल आप जब भी काजू का पेस्ट या ऐसा कोई पेस्ट यूज़ करें तो उसको चलाते रहिए, क्योंकि काजू वगैरह की टेंडेंसी होती है कि वो तले से जाके देखिए चिपक रहे हैं, जबकि मैंने नॉन स्टिक का पैन यूज़ किया है।
तो बिल्कुल आप केयरफुल से काजू के पेस्ट को हमेशा चलाते हुए भुनिए। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अपना फ्रेश मटर। तो आप यहाँ पे फ्रोज़न मटर को भी यूज़ कर सकते हैं, पर अब तो ठंडियों में हमारे मटर आने ही लगते हैं, तो मैंने फ्रेश मटर को यूज़ किया। इसको भी डाल के हम थोड़ी देर के लिए भुनेंगे। और उसके बाद में मैं डाल रही हूँ इसमें नमक स्वाद अनुसार। तो इसको फ्रेंड्स डाल के दो मिनट के लिए आप ढक दीजिए, क्योंकि मशरूम को पकने में टाइम नहीं लगता है, मटर को थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा। तो आप इसको ढक के कुछ देर के लिए पका लीजिए, जिससे कि मटर जो है हमारे पूरे अच्छे से गल जाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ढक के लगभग दो से तीन मिनट के लिए पका लिया और तेल भी देखिए हमारी सब्जी ने काफ़ी अच्छा छोड़ दिया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ मशरूम। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कितना यमी लग रहा है देखने से ही, और आप सोच सकते हैं खाने में कितना टेस्टी होगा और हेल्दी, क्योंकि हमने इसको घर में बनाया तो बिल्कुल आपको पता है हाइजीन का मैंने कितना ख्याल रखा है। और आप अगर आप रेस्टोरेंट्स वगैरह में जाते हैं तो यही सारी सब्जियां आपको कितनी कॉस्टली भी मिलती है और हाइजीन का तो पता ही नहीं होता है। तो आप इसको सूखा भी सब्जी रख सकते हैं या फिर आप जैसी भी ग्रेवी खाना चाहते हैं वैसा आप कर सकते हैं। तो मैंने इसको डिनर के लिए तैयार किया है, तो मैं इसमें थोड़ी सी थिक ग्रेवी रख रही हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे इतना पानी डाल रही हूँ। उसको पानी डालने के बाद, चलाने के बाद मैं पाँच मिनट के लिए इसको उसी के सिम लो फ्लेम पे, काफ़ी अच्छी सिम पे पकाऊंगी। तो देखिए बिल्कुल अब हमारी सब्ज़ी पक गई है। तो एक चुटकी मैंने ऐड किया है गरम मसाला और इसी के साथ में मैंने थोड़ी सी हरा धनिया इसमें ऐड किया है और ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो गई है सर्व के लिए। तो मैं सर्विंग बोल में इसको निकाल लेती हूँ। तो देखिए आप इसका वो देखिए टेक्सचर देखिए कितना अच्छा है और बहुत ही डिलीशियस सब्जी है। तो होप है फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आई होगी। तो देखिए मैंने इसको कर दिया है गार्निश व्हिप क्रीम के साथ में, थोड़ी सी फ्रेश क्रीम के साथ में और कोरिएंडर के साथ में। आशा करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी।